सो, आज का पहला ईमेल देखते हैं। डियर ब्रेन, कल मैं एक पार्टी में गया था। वहाँ एक लड़की मुझे बहुत पसंद आई। मैं हिम्मत करके उसके पास गया, उससे बातें की। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। कोई दो घंटे उसके साथ बिताने के बाद जब मैंने उसका फ़ोन नंबर मांगा तो उसने देने से इनकार कर दिया। और ये सिर्फ़ कल की बात नहीं है, पहले भी मेरे साथ और मेरे दोस्तों के साथ कई बार ऐसा हो चुका है। लड़की से उसका फ़ोन नंबर मांगने का कोई तरीका हो तो प्लीज़ बताएँ। मैं सचमुच बहुत निराश हो चुका हूँ। हसन अली असगर। देखो असगर, इससे पहले कि मैं तुम्हें यह बताऊँ कि लड़कियों से उनका फ़ोन नंबर कैसे हासिल किया जाए, मैं तुम लोगों को बता देना चाहता हूँ कि सिर्फ़ फ़ोन नंबर मिल जाने से लड़की नहीं पड़ जाती। लड़कियाँ इतनी बेवकूफ़ नहीं होती कि जिनके पास उनका फ़ोन नंबर पहुँच जाए, उनके साथ पढ़ती फिरेंगी। अरे खुद सोचो, अगर कोई लड़की तुम्हें पसंद ही नहीं करती तो उसका फ़ोन नंबर लेकर क्या करोगे? तो लड़की के साथ फ़ोन पर बातें करना बाद का मामला है। पहले उसे इंप्रेस करो, उसका दिल जीतो, उसे यकीन दिलाओ कि तुम एक दिलचस्प इंसान हो। फ़ोन नंबर हासिल करने के मामले में याद रखना कि लड़कियाँ दो किस्म की होती हैं। एक लड़कियाँ वो होती हैं जो सारा दिन फ़ोन पर लगी रहती हैं, किसी के साथ भी। ऐसी लड़कियों को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि फ़ोन की दूसरी तरफ़ कौन है। कई बार तो ये रॉन्ग नंबर पर ही दो दो घंटे बातें करती रहती हैं। सो ऐसी लड़कियों का फ़ोन नंबर हासिल करने के लिए आपको किसी ट्रिक या फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरे किस्म की लड़कियाँ वो होती हैं जो अजनबियों से बातें नहीं करती। ऐसी लड़कियों से अगर तुम उनका फ़ोन नंबर मांगने जाओगे तो वो तुम्हें हज़ारों नखरे दिखाएँगी। कई बार तो तुम्हें टालने के लिए वो तुम्हें अपना गलत फ़ोन नंबर पकड़ा कर चली जाती हैं। सो, आज मैं तुम्हें सिखाऊँगा कि किसी मैरिज में या किसी दोस्त की बर्थडे पार्टी में या कहीं पर भी पहली बार मिलने वाली लड़की से उसका फ़ोन नंबर कैसे हासिल किया जाता है फिर चाहे उसके माता पिता भी पास में ही क्यों ना खड़े हों। सो, लड़कियों से उनका फ़ोन नंबर हासिल करने के तीन गोल्डन रूल्स हमेशा याद रखना। पहला गोल्डन रूल है काम के आदमी बनो। दूसरा गोल्डन रूल है अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड की तारीफें करो। और तीसरा गोल्डन रूल है फाइव मिनट फॉर्मूला अपनाओ। सो पहले पहले गोल्डन रूल को समझते हैं। काम के आदमी बनो। मान लो तुम किसी पार्टी में जाते हो और वहाँ तुम्हें कुछ लड़कियाँ मिलती हैं, तुम उनके साथ बातें करना शुरू कर देते हो। बातों बातों में तुम पूछ सकते हो कि आप लोग कौन से कॉलेज में पढ़ती हैं। मान लो वो लड़कियाँ आगे से कहती हैं कि हम डीएवी कॉलेज में पढ़ती हैं। तो तुम उन लड़कियों से कहो अच्छा डीएवी कॉलेज। अरे आप लोगों की आंसर शीट जिस यूनिवर्सिटी में चेक होने जाती है, मेरी मौसी जी उसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। और आप लोगों की आंसर शीट मेरी मौसी जी ही चेक करती है। यहाँ तक कि आप लोगों की डिटेल मार्कशीट भी मेरी मौसी जी ही बनाती है। तुम्हारे मुँह से ये बातें सुनते ही लड़कियों के दिमाग के सारे बल्ब और सारी ट्यूबलाइटें जलने लगेंगी। उनके दिमाग में एक विचार गूंजेगा, ये काम का आदमी है। और इस बात से मत डरो कि तुम्हारा झूठ पकड़ा जाएगा। यूनिवर्सिटीज में इतने प्रोफेसर काम करते हैं कि बच्चों को कभी पता नहीं होता कि पेपर कौन से प्रोफेसर चेक करते हैं। अगर वो नाम पूछें तो कोई भी नाम बता देना।
ज़ाहिर सी बात है वो लड़कियाँ तुमसे कहेंगी कि अपनी मौसी जी से कहकर मेरे नंबर बढ़वा दो, मुझे पास करवा दो। तो तुम आगे से कहना, अरे ठीक है ठीक है भाई, मैं अपनी मौसी जी से कहकर आप लोगों को पास भी करवा सकता हूँ, नंबर भी बढ़वा सकता हूँ, लेकिन मैं अपनी मौसी जी से कहूँगा क्या कि ये लड़कियाँ कौन हैं? अब मैं ये तो कहूँगा नहीं कि कल रात को मुझे पार्टी में मिली थी या किसी बस स्टैंड पर मिल गई थी, इन्हें फ़र्स्ट डिवीज़न में पास करवा दो। आखिरकार मेरी मौसी पूछेगी ना कि ये लड़कियाँ तुम्हारी क्या लगती हैं। पूरी अकड़ के साथ ये कहो कि देखो, तुम लोग ना मेरी दोस्त हो, ना मेरी गर्लफ्रेंड हो। होगा ये कि सब लड़कियाँ मिलकर एक प्लान बनाएँगी। वो उनमें से एक लड़की को तुम्हारी गर्लफ्रेंड बना देंगी और बाकी लड़कियाँ तुम्हें जीजा जी जीजा जी कहती हुई अपना फ़ोन नंबर पकड़ा देंगी। सो पार्टी से लौटते समय तुम्हारी जेब में चार सालियों के और एक गर्लफ्रेंड का नंबर होगा। उम्मीद है कि जब तक लड़कियों को पता चलेगा कि तुम्हारी कोई मौसी किसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर नहीं है, तब तक तुम लड़की को पूरी तरह अपने प्यार में दीवाना कर चुके होगे। एक और तरीका है, इसमें करना यह है कि जब लड़की तुम्हें अगले दिन फ़ोन करके पूछे कि क्या तुमने अपनी मौसी जी से हमारे बारे में बात की, तो उस लड़की से बड़े प्यार से कहना कि यार कल मैंने झूठ बोला था, मेरी मौसी तो बेचारी खुद दसवीं में दो बार फेल हो चुकी है, वो तुम्हें क्या पास करवाएगी। असल में तुम मुझे बहुत पसंद आई थी और मैं सोच रहा था कि इस लड़की को पाने के लिए क्या किया जाए, सो मैंने जो मुँह में आया बोल दिया। याद रखना 80 प्रतिशत मामलों में लड़कियाँ सच सुनकर नाराज़ नहीं होती। लड़कियाँ उस झूठ को माफ़ कर देती हैं जो लड़के ने उन्हें पाने के लिए बोला हो। लड़कियों की भाषा में मैंने इसे नाम दिया है रोमांटिक लाइज। तुमने उससे झूठ बोला था, इस बात को उसकी पहली कॉल पर ही कबूल कर लो। अपने झूठ के लिए लड़की से माफ़ी मांगो, उसे मनाओ, उसे हंसाओ। सौ में से निन्यानवे बार ऐसे मामलों में लड़कियाँ मान जाती हैं। हालाँकि लड़की बाद में कहेगी कि अगर तुम सीधा सीधा भी मुझसे मेरा फ़ोन नंबर मांग लेते तो मैंने दे देना था, लेकिन असल में अगर तुम सीधा सीधा फ़ोन नंबर मांगते तो उसने नहीं देना था। और याद रखना कि मेरी वीडियोस लड़कों से ज़्यादा लड़कियाँ सुनती हैं, इसलिए यही टेक्निक बिल्कुल इसी तरीके से इस्तेमाल मत कर लेना, पकड़े जाओगे। फॉर्मूले को थोड़ा सा चेंज कर लेना, अपने तरीके से, ज़रूरत के हिसाब से बदल लेना। हो सकता है लड़की अपनी पढ़ाई पूरी कर चुकी हो या किसी कंपनी में काम करती हो, तो ऐसे में तुम उससे कह सकते हो कि मैं ब्रांडेड कपड़ों का होलसेल डीलर हूँ, जो जीन्स, जैकेट या ब्रांडेड साड़ी आपको पाँच हज़ार में मिलती है वो मैं चोरी से आपको तीन हज़ार में दिलवा सकता हूँ। तुम किसी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का नाम भी ले सकते हो। याद रखना, हर इंसान के अंदर एक मुफ्तखोर छुपा होता है। हम सब चाहते हैं कि हमारे कुछ पैसे बच जाएँ या हमें सस्ते दामों में अच्छी ब्रांडेड चीज मिल जाए। लड़की को अपना कॉन्टैक्ट नंबर देते हुए कहना कि देखो भाई, मैं अननोन नंबर नहीं उठाता, अच्छा ये होगा कि आप मुझे अपना फोन नंबर दे दें, मैं सेव कर लेता हूं। यहां याद रखना कि अगर तुम लड़की के सामने उसका नंबर सेव कर रहे हो तो उसका कोई फनी सा नाम सेव करना, जैसे गुस्से वाली लड़की, हिटलर की बेटी, या तुम लिख सकते हो जहरीली नागिन। इस तरह का फनी नाम सेव करने का सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि कई बार तो लड़की सिर्फ इसलिए तुम्हें फोन करती है ताकि तुम्हारे मोबाइल की स्क्रीन पर लिखा हुआ आए जहरीली नागिन कॉलिंग।
अब तक तुम लोग समझ चुके होवोगे कि सड़क के किनारे खड़े होकर आती जाती लड़कियों से उनका फ़ोन नंबर मांगना कितनी बड़ी बेवकूफ़ी होती है। और अगर इस फॉर्मूले को गौर से देखो तो तुम्हें पता चलेगा कि लड़के को कभी फ़ोन नंबर मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि लड़की खुद अपनी ज़रूरत को ध्यान में रखकर या तो लड़के का नंबर ले लेती है या अपना दे देती है। दूसरा गोल्डन रूल देखते हैं। दूसरा गोल्डन रूल है कि अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड की तारीफें करो। लड़कियों की एक आदत होती है, वो किसी के साथ भी थोड़ा सा भी घुल मिल जाएँ तो उनका पहला सवाल यही होता है कि क्या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है? ज़ाहिर सी बात है, तुमसे भी लड़की यही सवाल ज़रूर पूछेगी कि क्या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है? तो उससे कहना कि हाँ पहले थी और वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। हमेशा अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड की तारीफें करो। कहो कि वो बहुत प्यारी थी, वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी, उस जैसी लड़की कभी कोई दूसरी नहीं आ सकती। उसका ड्रेसिंग सेंस ज़बरदस्त था, वो बहुत इंटेलिजेंट थी। सुनने वाली लड़की सोचेगी कि ये लड़का कितना अच्छा है, जो लड़की इसे छोड़कर चली गई है, उसे भी भला बुरा नहीं कहता। और यहाँ हज़ारों बेवकूफ़ ऐसे हैं जो लगे हुए हैं अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड्स को गालियाँ निकालने में और खुद को इनोसेंट दिखाते हैं। लड़की कभी उस लड़के की गर्लफ्रेंड नहीं बनना चाहेगी जो अपनी गर्लफ्रेंड को पीठ पीछे गालियाँ निकालता हो। खैर, लड़कियों को लव स्टोरी से ज़्यादा ब्रेकअप स्टोरीज में इंटरेस्ट होता है, इसलिए वो तुमसे ज़रूर पूछेगी कि तुम्हारा ब्रेकअप क्यों हो गया, तुम दोनों अलग क्यों हो गए। तो फटाफट अपनी दुख भरी कहानी सुनाने मत बैठ जाना। उससे कहना कि यार छोड़ो, वो बड़ी रोमांटिक और दुख भरी कहानी है और वो कहानी छेड़कर ना मैं तुम लोगों का मूड खराब करना चाहता हूँ, ना ही मैं अपना मूड खराब करना चाहता हूँ। अरे मैं इस पार्टी में एंजॉय करने आया हूँ, चलो डांस करते हैं। पहली बात, तुम्हारे साथ डांस करने से वो इंकार नहीं कर पाएगी। और दूसरी बात, शायद ही कोई लड़की ऐसी होगी जो किसी काम के आदमी की रोमांटिक सी लव स्टोरी ना सुनना चाहती हो। और हम सब जानते हैं कि आधी अधूरी कहानियाँ लड़कियों को पागल कर देती हैं। वो तुम्हारी पूरी कहानी सुनने के लिए तुमसे दोबारा मिलना चाहेगी। तीसरा गोल्डन रूल है फाइव मिनट फॉर्मूला अपनाओ। किसी पार्टी में लड़कियों के साथ दो दो घंटे खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें वहाँ से कहीं जाने की जल्दी होनी चाहिए। हो सके तो अपने किसी दोस्त से कह दो कि तुम्हें हर पाँच मिनट बाद फ़ोन करता रहे। लड़कियों के सामने फ़ोन उठाकर कहो, हाँ दोस्त, मैं बस पाँच मिनट में यहाँ से निकलने ही वाला हूँ। दरअसल लड़कियों से कोई बात शुरू करने से पहले ही अगर तुम ये कह दोगे कि देखो भाई मैं पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं रुक पाऊँगा, तो वो लड़कियाँ तुम्हें पाँच मिनट तक झेलने के लिए दिमागी तौर पर तैयार हो जाएँगी। वो सोचेंगे कि चलो यार पाँच मिनट इसकी बात सुन ही लेते हैं। अब अगर तुम देखो कि तुम्हारा खेल बिल्कुल सही चल रहा है, लड़की तुम्हारी बातों में दिलचस्पी ले रही है और अपनी भी कहानियाँ सुना रही है, अगर लड़की तुम्हें अपनी कहानियाँ सुना रही है तो बड़े आराम से उसकी कहानी सुनो। अगर वो हंसा रही हैं तो हंसो, अगर मौका मिले तो उन्हें हंसाओ। खूब अच्छा माहौल क्रिएट कर लो। अगर तुम देखो कि तुम्हारा जादू चल रहा है तो तुम पाँच मिनट को बढ़ाकर दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट कर सकते हो।
इसी बीच तुम्हारा दोस्त बार बार फ़ोन करता रहेगा। आखिरकार फ़ोन उठाकर कहो, ठीक है दोस्त, मैं आ रहा हूँ। फिर लड़कियों की तरफ़ पलटकर कहो अच्छा तो मुझे जाना पड़ेगा। वैसे आप जैसी दिलचस्प, शैतान और खुले दिमाग वाली लड़कियाँ शायद ही इस दुनिया में दूसरी हों। चलो ऐसा करो, मुझे अपना फ़ोन नंबर दो ताकि हम और बातें कर सकें। सीधा फ़ोन नंबर मांग लो। फ़ोन नंबर मांगते वक्त ध्यान रखना कि तुम्हें जरा सा भी हिचकिचाना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम कहो, अरे यार, अगर आप मुझे अपना फ़ोन नंबर दे दें तो बहुत अच्छा होगा, मेरे पास बहुत एसएमएस पड़े हैं जो मैं आपको भेज दूँगा, कई जोक्स हैं। नहीं नहीं, ऐसे नहीं। तुम्हारी आवाज़ पूरी तरह कॉन्फिडेंस से भरी होनी चाहिए। फिर चाहे तुम्हारा कॉन्फिडेंस नकली ही क्यों ना हो, घर से प्रैक्टिस करके जाओ नकली कॉन्फिडेंट आवाज़ निकालने की। उससे कहो, चलो चलो, लाओ लाओ, मुझे अपना फ़ोन नंबर दो। किसी नौसिखिए के लिए दस मिनट बहुत कम हो सकते हैं, लेकिन एक शिकारी के लिए बहुत ज़्यादा होते हैं। वो दस मिनट में खुद को काम का आदमी साबित करता है, अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड की तारीफें करता है और वहाँ से चले जाने की हड़बड़ी मचा देता है। किसी काम की चीज़ को हाथ से ज़्यादा देखकर इंसान उसकी कोई भी कीमत चुकाने को तैयार हो जाता है। और किसी लड़की का फ़ोन नंबर दे देना तो बड़ी छोटी सी बात है। दूसरी तरफ़ बहुत से ऐसे लड़के होते हैं जो तब तक लड़की के पास बैठे रहते हैं जब तक लड़की खुद वहाँ से उठकर ना चली जाए। वो लोग अपना जादू खुद ही खत्म कर लेते हैं। तुमने अपने सवाल में लिखा है कि दो घंटे बातें करने के बाद जब मैंने उस लड़की से उसका फ़ोन नंबर मांगा तो उसने देने से इंकार कर दिया। दो घंटे? यहाँ दस मिनट में खेल खत्म हो जाता है। याद रखना, लड़की खुद कभी भी अपने आप आगे बढ़कर अपना फ़ोन नंबर नहीं देगी। हमेशा तुम्हें ही पहल करते हुए या तो उसका फ़ोन नंबर मांगना पड़ेगा या अपना फ़ोन नंबर देना पड़ेगा। दरअसल लड़की नहीं चाहती कि वो किसी पके हुए आम की तरह तुम्हारी झोली में आ गिरे। लड़की नहीं चाहती कि तुम उसे आसानी से पड़ जाने वाली लड़की समझो। इसीलिए लड़की चाहती है कि तुम उसका फ़ोन नंबर मांगो नहीं, हासिल करो। मांगने और हासिल करने में बहुत फ़र्क होता है। I am doctor Brain Singer from the Guru Mantra. तलाक लेने से पहले मुझे ढूंढ निकालो, खोज लो मुझे, पहुंचो मुझ तक। यहाँ बहुत कुछ बदलता है। Call me at plus nine one nine eight double eight eight four two zero three three.